हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Knowledge In Hindi. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी किसी फार्म में, किसी एप्लीकेशन में या किसी भी वेबसाइट पे विजिट करते हो या कोई आईडी बनाते हो या कोई भी काम कर रहे हो तो वहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है enter your date of birth, और फिर यह कुछ ऐसा डब्बा बना हुआ है डबल डी फिर डबल एम फिर 4 बार वाई लिखा हुआ है, या डबल एम डबल डी फिर 4 बार वाई लिखा हुआ है। तो हम इसके अंदर अपनी डेट ऑफ बर्थ कैसे एंटर करें, कैसे फिल करें, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। यहाँ पे डबल डी का मतलब होता है डेट, डबल एम का मतलब होता है मंथ और 4 बार वाई का मतलब होता है ईयर, कि आप कौन से सन में पैदा हुए। यहाँ पे भी है ऐसे, डबल एम का मतलब है मंथ, डबल डी का मतलब है डेट और ईयर का मतलब है ईयर यानी कि वर्ष। तो यहाँ पे मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ। तो डबल डी का मतलब होता है डेट, इसका मतलब होता है मंथ और ईयर का मतलब होता है, और 4 बार वाई का मतलब होता है ईयर। तो इसका मतलब ये होता है। अब आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये डबल डी क्यों लिखा हुआ है, डबल एम क्यों लिखा हुआ है और 4 बार वाई क्यों लिखा हुआ है। तो उसके कहने का मतलब ये है कि अगर आप डेट डाल रहे हैं तो वहाँ पे डेट में 2 डिजिट होनी चाहिए, यानी डबल डिजिट होनी चाहिए। ऐसे ही मंथ में अगर आप मंथ एंटर कर रहे हैं तो यहाँ पे भी आपको डबल डिजिट यूज़ करनी है, यानी 2 डिजिट यूज़ करनी है। और अगर आप ईयर एंटर कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको 4 डिजिट यूज़ करनी है। आप सिंगल डिजिट का यूज़ नहीं कर सकते हैं, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। अब मैं आपको कुछ एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि मान लीजिए मेरी डेट ऑफ बर्थ है 3 तारीख छठा महीना 1995। तो नॉर्मली लोग ऐसे लिखेंगे 3 तारीख छठा महीना 1995, पर इस फॉर्मेट में यहाँ पे ऐसे नहीं लिखी जाएगी। यहाँ पे मुझे डेट में लिखना पड़ेगा 03, मंथ में लिखना पड़ेगा 06 और ईयर में लिखना पड़ेगा 1995, क्योंकि यहाँ पे डबल डिजिट मांग रहा है, यहाँ पे सिंगल डिजिट अलाउड नहीं है। अब मान लीजिए मेरी जो डेट ऑफ बर्थ है वो है 16 तारीख 11वां महीना 1995। तो नॉर्मली लोग इसे लिखेंगे 16 तारीख 11वां महीना और 1995। तो यहाँ पे भी मैं सेम टू सेम यहाँ पे ऐसे टाइप कर दूंगा, क्योंकि ये पहले से ही डबल डिजिट इनने ले रखा है। तो यहाँ पे हम इसे यहाँ पे कर देंगे डेट में 16 तारीख और मंथ में कर देंगे 11वां महीना और ईयर में कर देंगे 1995।
तो आपको शायद समझ में आया होगा। ये आपको ध्यान रखना है, एम का मतलब होता है मंथ, डबल डी का मतलब होता है डेट और ईयर का मतलब होता है वर्ष। ये आपके आगे पीछे हो सकते हैं, जैसे यहाँ पे है। तो अगर आप 1 से लेके 9 के बीच में कोई भी डिजिट एंटर कर रहे हैं तो आपको पहले 0 लगाना पड़ेगा। ऐसे ही अगर आप वर्ष में यानी मंथ में 1 से लेके 9 के बीच में कोई डिजिट एंटर कर रहे हैं तो आपको 0 लगाना पड़ेगा। मैं आपको थोड़े और एग्जांपल दे देता हूँ, जैसे कि मेरी डेट ऑफ बर्थ है 3 तारीख 5वां महीना 1992, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा 03 यानी 3 तारीख 05/1992। या मेरी डेट ऑफ बर्थ है 5 तारीख 11 महीना 1992, तो यहाँ पे लिखूँगा 05 11 महीना 1992। बस आपको ये ध्यान रखना है, आपके जो डेट हैं वो आगे पीछे हो सकते हैं, जैसे मांग रहा है तो यहाँ पे डेट ये हो गई है और मंथ ये हो गया है और ईयर ये हो गया है। अगर यहाँ पे मांगता है तो यहाँ पे डेट ये बीच में हो जाती और मंथ यहाँ पे हो जाता और ईयर यहाँ पे हो जाता। बस आपको इसे आगे पीछे करना पड़ सकता है, आपको ये देखना पड़ेगा कैसे लिखा हुआ है। शायद आपको समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।